विलकम टू कारवकाडमी तो आज हम लोग सल्व करेंगे प्रस्णावली 8.3 लेकिन प्रस्णावली 8.3 को सल्व करने से पहले इसके बारे में जानना बहुत जरूरी है जैसे इसमें आपको बेयाज, लाव, परतीसत, मतलब बहुत सारे बिक्रैमूल क्रैमूल के बारे में भूल जाओगे क्योंकि वो राटा हुआ चीज कभी याद नहीं रहता है ठीक है तो हम लोग क्या करेंगे कि सबसे पहले प्रशनावली आठ दसमालो तीन को पढ़ने से पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे अपना थियोरी जिसको हम फर्मूला कंसेप्ट जो भी होगा वो सारे चीज पढ़ेंगे और जो यहां से स्टार्ट होता है अपने भूक में भी देख सकते हो ठीक है और आप लोग 8.2 में भी सब चीज पढ़ाया थे यहां से देखो अनुपातो से परती सत दिपर आ है अनुपातो से परती सत यहां से जो भी चीज़ दिया गया है सभी चीज के बारे में डिटेल में पढ़ लेते हो तब फिर आपका जो परस्णावली आर्ट रसमलोती नहीं कोई दिकत नहीं होगा ठीक है क्या काया है कि कभी कभी किसी बस्तु या रासी के भाग अनुपात के रूप में दिये होते हैं ठीक है और उन्हें पर परतिसद में लिखना होगा अनुपात में तो कैसे लिखेंगे तब तुलना करेंगे जो कि आपका उधारन दिया है उधारन 14 में कि रीना की मता जी ने बताया कि इडली बनाने के लिए मालनो इडली जो बनता है साउथ में, इडली बनाने के लिए एक भाग उदर की डाल, उदर की डाल तथा दो भाग चावल का सकता होती है, इडली के ऐसे मिस्रण में उदर की डाल की डाल का परतिसत गयात करना है, देखो, कहा रहा है कि इडली बनाना है, इडली बनाने के लि देखो यहां पर लिखा हुआ है, मिस्टरण को अनुपात रुप में इस परकार लिखा जाता है, पहले चावल उसके बाद उदड़, तो यहां पर चावल कितना भाग है? दो भाग, और अनुपात लगा देंगे, और उदड़ के दाल कितना है? एक, तो दो अनुपात एक हो चावल तो दो बटा तीन हो गया अब पलस एक बटा तीन का है एक है आपका उदड़ के दाल तो एक बटा तीन हो गया तो दोनों क्या करेंगे अलग अलग लिक लेंगे आप चावल की परतिसत निकालेंगे आपको परतिसत निकालना बताये थे किसी भी चीज का परतिसत निक प्रतिसत निकलना आठ दसमलों को बहुत समझाया गया था कि किसी भी चीज का प्रतिसत निकलना अगे देखो अब देखो आगे देखो उधारण नमर 15 है कि रभी राजु तथा राय ने रभी तथा राय ने रभी राजु दो लड़का और एक राय तीन लड़का ने 350 इस परकार बाटे गए कि रभी को दो भाग राजु को तीन भाग तथा राय को पांच भाग मिले इस बटवारें प परतिसत प्रतिसत नकलना है सौन से गुणा राजु कितनाने परतिसत निकलना नकलना आगे गए देखते हैं मालो की पृप्तिसत जब बढ़ा्य घटका तो उसके बारे थूल उसके को बोलते हैं जिसे आप क्या स्टेट को राज्य को ठीक है जनसख्या इतना है और इतना से बढ़कर के इतना हो गई तब ऐसी त््हिति में जन संख्या के बिरिधी को परतिसत में क्या करना है समझना अधिक आसान होता है कैसे कि परदेश की जनसेंख्या 10% बढ़ गई मालो यहां से जो इतना जो दिया था इतना से इतना हुआ यह दस परशेंट बढ़ा हुआ है तो हम किसी भी राशी को बढ़ने या घटने को कुल राशी परतिसत के रूप में किस परकार परगड़ कर सकते हैं तो देखो आपको जब भी बढ़त घटत निकलना होगा कितना उसमें ब्रिधी हुआ आप सिधा से फर्मुला लगाना यह फर्मुला कभी भूलना नहीं ठीक है परतिसत ब्रिधी का फर्मुला होता है ब्रिधी बटा अधार बर्स में जीत इंटू 100 अधार बर्स में जीत क्यों हो रहा है क्योंकि यहां पर एक्जांपल कर साय फ्रॉला लिख्या गया ऐसे क्या होता है अधार बर्स में जो बीरिधी हो रहा है उस से पहले वाला ठीखे इं टू 100 से गुना कर दोगे परती सट बीर्धी आज्याएगा ठीखे इसको आगे भी लिखनाई अभी एक जगा सब फ्रॉला उसके बाद आजाओ यहाँ पर किसी बस्तू से सबाजित मुल तथा क्रे तथा विक्रे देखो अब क्रे और विक्रे क्या होता है इसके बारे में सीखो एक होता है क्रे का क्रे मुल इसको फुल नाम है और विक्रे का विक्रे मुल फुल नाम होता है जैसे मालो कि मैंने 600 प्रप्या में खरीदा दुकंदार से कुछ भी और उसे हम 610 प्रप्या में बेचूँँगा तो इसमें क्या किसको क्राइमुल और किसको भी क्राइमुल बोलेंगे इसको समझना बहुत ज़रूरी है ठीके जिस मूले पर कोई बस्तू खर दी जाती है ध्यानत पड़ना हमें स किर खर cooking में आप certified क्या सब्सक्राइब हम जब गकार प्राइब है ज्यूसरी आपी और किसको क्राइमुल नहीं किर दुखका अगयाल क्या सब्सक्तार क्रीज दनार क्राइमूल को सौर्ट में क्या कहते हैं तो एसपी बोलना और क्राइमूल को सीपी आप इसे अधिक आच्छा कहेंगे कि यदि किसी बस्तू के क्राइमूल पर ही उससे कम मुले पर उससे अधिक मुले बेचा जाए तो क्राइमूल तथा विक्राइमूल का धार में तय कर सकते कौन कौन कंडिशन है देखो आपको लाब हुआ कि हानी हुआ एक कंडिशन तय करेगा जदी मालो क्रैमूल आपका क्रैमूल मालो विक्रैमूल से क्या है छोटा है ना क्रैमूल जदी विक्रैमूल से छोटा हो जाएगा तो समझो क्या करना हो लाब के लिए विक्रैमूल में स से विक्राइमूल को मैनस कर देंगे आपका वश्कार हानी में आ जाएगा समझने बाद को इन तीनों चीजा को एंसर से निकलना होगा तो क्या से निकाला ngay 부분이 बिक्रायमूल में से क्रायमूल को घटा देंगे जब दुनों बराबर होगा तो न आपको हानी होगा न लाब होगा यह तो जानते होंगे और जब निकलना होगा आपका क्रायमूल जब कम हो जाएगा बिक्रायमूल से और आपको हानी निकलना होगा तक क्राइमुल में से क्राइमुल को माइनस करना पड़ेगा अभी हम सब आगे बताएंगे ठीके लेकिन उधारान में पहले दिया गया तो इस बात को समझीए ठीके आगे चलिए अब लाभानी परतिसत के बारे में परतिसत का फर्मुला याद रखिएगा में 100 होता है ठीके याद रहेगा लाभ सत हो गया अब हानी परतिसत बहे चीख लो हानी परतिसत का फर्मुला क्या होता है हानी परतिसत बराबर हानी बटकरेमल गुने 100 होता है यह सब याद करना बहुत ही जरूरी है नहीं तो आपको एक साइस समझ में नहीं आएगी जो कि हम नेक्ट वीडियो में वहीं बताने वाले हैं ऑफसा वापस करने से पहले यहां की सोखनी ने बताया क्यों उवरे एक नया धन है सोनी ने उतर दिया कि उसके पिताजी के उसके पिताजी इसके लिए बैंक से उधार यानि रिंड लेंगे उधार के लिए धन को क्या बोलते हैं मुल्धन देखो मुल्धन किसको कहेंगे मालो एक सोनी नाम की लड़की है और मोहन नाम का लड़का है तो मोहन ने बोला स सोहनी से कि हम हम एक स्कूटर ले रहे हैं तो किसी ने बोला कि उसके पास पैसा है क्या तो उन्हों ने बताया कि सोहनी बताया कि नहीं उसके पापा जी बैंक से क्या रहे हैं उधार ले रहे हैं जो उधार लेते हैं आप लोग बैंक से लेते हैं उधार हम लोग लेते हैं तो उपयों के लाने में बदले में कुछ अतिरिक धन वंग दना होता है जिसको ब्याज कहाना जैसे देखो आपस दोस्त दोस्तज्ट से 10 रुपा लिए हो तो उसको क्या बो लेंगे मुलधन कहेंगे और वहीगे और वहीगे मिला कर पूरा धन वापस करना होता है उससे को क्या बोलते हैं मिसरण ज़िके जो कि मिसरधन का फर्मूला होता है मुल्धन प्लस ब्याज दोनों को जोड़ दो यानि मिसरधन का फर्मूला होता है मुल्धन प्लस ब्याज होता है ठीके तो यहीं होता है बस इतना ही आपको सम समझना नहीं है तो लाब परतिसत हानी परतिसत मिसरधन क्या होता है ब्याज क्या होता है मुल्धन क्या होता है इन सारे चीजों के बारे में हम लोगों ने सीखा ठीके अब हम लोग परशनावली 8.3 को सल्ब करेंगे तो अच्छे से समझ में आएगा और आराम से आपको कोई प्रॉबलम नहीं होगा आराम से क्वेशन अप करने लग जाओगे ठीके तो अगले वीडियो में हम परशनावली 8.3 को सल्ब करते हैं तब तक के लिए वी आफिति इसाथ बी डि और क्रैमुल भी क्रैमूल सिखना है और क्रैमुल कब लाव होगा कब नाहानी कंब नाहानी होगा इसके बारे मस्चार्चा कर लिजlor आज माजा हो जाएगा सारे एक्सर्साइज के सारे कुछ ventana आप अराम से कर लोगे ठीके चलिए मिलते हैं तक ले थैंक यू सो मच